Hello friends, back to back seven days तक अपर सर्किट फाइव परसेंट का देने वाली जो कंपनी है Future Retail, आज अचानक से आपको जो है आपके पोर्टफोलियो में से गायब होती हुई दिख सकती है। उसके पीछे के क्या रीजन है वो क्विकली हम जानते हैं। दो अपडेट्स है फ्रेंड्स यहाँ पे Future Retail से रिलेटेड, और वन ऑफ द अपडेट जो है इतना अच्छा पॉजिटिव नहीं है, हम निगेटिव बोल सकते हैं उस अपडेट को। और यहाँ पे जो फ्रेंड्स, मैं जिन लोगों को नहीं पता है उनको बता देना चाहता हूँ कि बैंकरप्ट है ये कंपनी और इसकी इंसॉल्वेंसी प्रोसेस चल रही है, लेकिन इसके जो बिडर्स है वो गेन करने में जो है लेंडर्स ग्रुप फेल हो चुका है दो बार, और अभी तीसरी बार फिर से जो है Future Retail की इंसॉल्वेंसी के लिए टाइम मांग रहा है एनसीएलटी से जो लेंडर्स ग्रुप है वो। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे फ्रेंड्स, शेयर हमें लिस्टेड क्यों नहीं दिख रहा है, तो ये पीछे भी हुआ था फ्रेंड्स। अगर कोई भी शेयर जो है यहाँ पे बीएसई एनएसई के लिस्ट में डाला दिया जाता है, जहाँ पे कोई भी शेयर जो है वो सिर्फ मंडे को जो है ट्रेड होता है, इसके बारे में मैंने प्रीवियस वीडियोस में भी बताया है। तो अभी जो आपको शेयर नहीं लिस्टेड दिख रहा है आपके पोर्टफोलियो में, आ, आपके जो पोर्टफोलियो उसमें, वो आपको डेफिनेटली जो आपका इंडिविजुअल पोर्टफोलियो रहेगा, जो आपको कंसोल में जाके दिखेगा, उसमें आपको दिख जाएगा। तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है कि शेयर आपको क्यों नहीं दिख रहा है आपके मेन पोर्टफोलियो में। तो शेयर वहीं पे है फ्रेंड्स, लेकिन अभी ये इंसॉल्वेंसी प्रोसेस चल रही है और मैं, जैसे कि मैं बोलता हूँ हमेशा से ये शेयर जो है काफ़ी ज़्यादा रिस्क में लगा पड़ा है। तो क्या अपडेट से पांच upper circuit back to back देने के बाद Future Retail से रिलेटेड वो क्विकली जानते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स आप लोगों को रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, Future Retail में बहुत कुछ होने वाला है फ्रेंड्स आने वाले दो से तीन महीनों में, और वो जानना काफ़ी ज़रूरी है जो इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं और जो ऑलरेडी इसमें फंस चुके हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ। तो प्लीज़ उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि टाइम टू टाइम आपको इंपॉर्टेंट अपडेट मिलते रहे। सबसे पहला अपडेट जो है friends, Future Retail Limited seeks access to stores warehouse. तो अभी तक जो है फ्रेंड्स Future Retail के जो वेयर हाउसेस थे और जो Future Retail के अनएक्सेस स्टोर्स थे उनको जो है एक्सेस पाने की बात यहाँ पे जो है लेंडर्स ग्रुप ने की है, और एनसीएलटी की तरफ यानी नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल की तरफ यहाँ की जो रिक्वेस्ट है वो भी डाली गई है यहाँ पे प्रोफेशनल्स की तरफ से। दूसरा अपडेट जो है फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आप देखोगे, Future Retail creditor seeks 90 days extension to concluding insolvency. अभी इंसॉल्वेंसी के लिए फिर से 90 डेज यानी 3 मंथ्स का टाइम जो है यहाँ पे मांगा जा रहा है ताकि क्रेडिटर्स जो है इंसॉल्वेंसी में कुछ ना कुछ फाइनल डिसीजन ले सके। यहाँ पे अगर आप बात करोगे फ्रेंड्स कि कौन एक्चुअली Future Retail को बाय करना चाहता है, सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पे Future Retail को बाय करने में सबसे ऊपर नाम आता है रिलायंस का। RELIANCE Future Retail को बाय करना चाहता है। उसके बाद रिसेंटली अदानी का भी नाम बीच में आया था कि वो भी जो है रिटेल बिजनेस में उनका जो एक्सपेंशन है उसको बढ़ाना चाहते हैं और उसी से रिलेटेड वो भी इंटरेस्टेड है। अपार्ट फ्रॉम that friends, और जो 11 टू 12 एंटिटीज थी जो इंटरेस्टेड थी Future Retail को बाय करने में, लेकिन यहाँ पे वही चीज़ें है कि कौन से स्टोर्स को एक्सेसेस है, क्या वेयर हाउस को एक्सेसेस है, क्या ये एक्सेसेस आने के बाद जो है जो ग्रुप है वो इंटरेस्टेड रहेगा Future Retail को बाय करने में, क्या इंसॉल्वेंसी इस बार सक्सेसफुल होगी, वो सारे अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे टाइम टू टाइम। उसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, ताकि हमारे चैनल के थ्रू आपको हर समय इंपॉर्टेंट अपडेट्स Future Retail और दूसरे भी शेयरों के बारे में मिलते रहते हैं। Thank you for watching this video.